सो Hello Guys, आज की स्टूडियो में गाइज बनाने वाले हैं हम एक मल्टी कलर का LED Bulb, जो कि गाइज बनाएंगे ग्लू स्टिक की मदद से, जो कि आप मेरे हाथ में काफ़ी सारी देख भी पा रहे हैं। और गाइज मैंने जो है इसमें से सारे पीस कट कर लिए हैं और आप जितना बड़ा बल्ब बनाना चाहे उतना बड़ा इसमें बना सकते हैं। मैं जो है फ़िलहाल छोटा सा बल्ब बना रहा हूँ जो कि नाइन वोल्ट का है। इसका आपको ओनली फ्रेम लेना है, ग्लू स्टिक्स लेनी है और बाकी यहाँ पे जो है आपको एक छोटा सा ड्राइवर भी मिल जाएगा, या तो आप उसमें से भी निकाल सकते हैं इसको, LED बल्ब्स के भी अंदर से भी निकाल सकते हैं, वरना मैं तो इसको परचेज़ करके लेके आया था। और बाकी आपको जो है मल्टी कलर की LED Bulb एलईडी जो है ले लेनी है। और यहाँ पे जो है आप अगर मल्टी कलर की ना लें, आप फिक्स वाली भी ले सकते हैं, ग्रीन ले सकते हैं, ब्लू ले सकते हैं, आपके अकॉर्डिंग है आप किस तरह का बल्ब यहाँ पे बनाना चाह रहे हैं। और आप काफ़ी सारे बल्ब बना सकते हैं इसमें। चलिए अब सबसे पहले जो है क्या करता हूँ मैं, यहाँ पे जो है इनमें होल कर लेता हूँ, जिससे हम जो है इसमें एलईडी को लगा लेंगे। तो यहाँ पे आयरन है मेरे पास और इससे भी मैं होल करने वाला हूँ इसमें। तो देखो यार किस तरह से करना है, बहुत ही आराम से करना है। और इतना सा करने के बाद आपको ये जो एलईडी है आपकी, ये इसमें सीधा लगा देनी है। ये हमारी यहाँ पे जो है एक ग्लू स्टिक तैयार हो गई। चलिए इसको साइड रख दिया मैंने। अब चलिए सभी में जो है मैं ऐसे ही करने वाला हूँ। और यार बाकी आपकी जो है सारी डिमांड थी कि आप दिवाली पे जो है सारी लाइटिंग की वीडियो बनाओ, तो मैं जो है ये सीरीज़ डेली अपलोड किया करूँगा। डेली एक नई वीडियो मिला करेगी आपको, कुछ अलग होगा हर वीडियो में। तो इसलिए अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को बस Subscribe कर लो आप, बाकी आपको नोटिफिकेशन सारी चीज़ें मिल जाएगी नेक्स्ट वीडियो की भी। और बाकी बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है, आप जहाँ भी इस बल्ब को लगा दोगे वहाँ ही बहुत ही अच्छा तरीके से ग्लो करने वाला है। और यार वेबसाइट का इंतज़ार आपका जो है ख़त्म ही होने वाला है बस, और वेबसाइट भी जल्दी से ही लॉन्च हो जाएगी। और यार एक बात और है, यहाँ पे आपको जो है हमेशा ये जो काम करने होता है ये हमेशा सेफ्टी से करें काम, क्योंकि यार इसमें थोड़ी सी असावधानी आपको जो है डैमेज कर सकती है, इसलिए थोड़ा सा ध्यान से करें सारी चीज़ें, ठीक है। देखने में मुझे ऐसा लग, आपको ऐसा लग रहा होगा कि ये तो ऐसी है इजी, जब आप इसको करेंगे तो आपको पता चलेगा कि हाँ रियल में यार ये तो काफ़ी ज़्यादा डेंजरस सा लगता है जब करते हैं इसको। तो इसलिए थोड़ा सा आप आराम से करें, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आराम से करेंगे सब कुछ चीज़ हो जाएगी। अगर जल्दबाजी में करेंगे तो कुछ भी नहीं होगा। चलिए यहाँ से जो है मैं अभी पांच स्टिक जो है हमारी यहाँ से कंप्लीट हो चुकी है। और आप इसमें जो है कितनी भी लगा सकते हैं, क्योंकि ये जो हमारा ड्राइवर है ना ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया वोल्टेज भी देता है और वोल्टेज भी देता है। तो ये यूनिवर्सल ड्राइवर है जिसकी मदद से मैं इन्हें यहाँ पे जला रहा हूँ, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो चलो यहाँ पे जो है धीरे धीरे सभी में जो है होलिंग हो गई है। इतने आप जो है चैनल को Subscribe कर लो और वीडियो को लाइक कर दो बस। चलो भाई इसको भी लग गया यहाँ पे। और जो चीज़ दिखाता हूँ अपने चैनल पे हमेशा रियल ही दिखाता हूँ, कुछ फेक यहाँ पे नहीं दिखाता। आप कोई सी भी वीडियो छान दो, छान दो हमारे चैनल की, उसमें आपको कोई भी एक भी वीडियो फेक नहीं मिलेगी। चलो भाई इसको भी लगाते हैं हम जल्दी से।
ये हो गया हमारा यहाँ पे बल्ब कनेक्ट, और इसको जो थोड़ा सा मैं ठीक सा कर देता हूँ जिससे ये छुटे ना इस पे से। और ये जो है ये एक मिनट के अंदर में सारी जो है सूख जाएंगी, तो आराम से हम जो है इसको यूज़ कर लेंगे लगाने के लिए। अगर आप इसको सीधा डायरेक्ट अब यूज़ करते हैं तो ये हट जाएंगे इसमें से और टेढ़ी भी हो जाती हैं, तो इसलिए आप ऐसा ना करें, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल यहाँ पे जो है सारी की सारी हो चुकी है। और, और गाइस यार ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ यहाँ पे, ये आप सभी की डिमांड की ही वीडियो है, इसलिए ही मैं इन वीडियोस को बना रहा हूँ। पर गाइस जैसे कि मैं जो है आपकी कही हुई बातों को सारा यहाँ पे चैनल पे पूरा करता हूँ, उसी तरह यार आप भी एक बस छोटा सा मुझे सपोर्ट कर दो, क्योंकि मुझे काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है आप सभी की। तो आपको जो है क्या करना है, मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो है एक लिंक मिलेगा जो हमारा सेकंड चैनल का लिंक होगा। बस आपको क्या करना है, वहाँ पे जाके आप उसको Subscribe कर दो, या फिर आपको जो है कमेंट में जब आप नीचे कमेंट करने के लिए जाते हैं तो वहाँ पे भी आपको जो है एक लिंक मिल जाएगा सेकंड चैनल का, उसको बस जाके आप थोड़ा सा सपोर्ट दिखा दो। आप जो है थोड़ा सा बस सपोर्ट दिखा दोगे उस पर तो यार थोड़ा सा क्या होगा कि मैं जो है आपके लिए यहाँ पे और भी अच्छी अच्छी चीज़ें लेके आऊँगा, क्योंकि मुझे क्या है कि गेमिंग चैनल में जो है मुझे लाइव स्ट्रीम जो है करना बहुत ही ज़्यादा पसंद है, और मेरी जो है लाइव स्ट्रीम अभी नहीं हो पा रही है। मेरा मन करता है लाइव स्ट्रीम मैं भी करूं, क्योंकि अगर मैं इस चैनल पे लाइव स्ट्रीम करूंगा तो क्या होगा कि यहाँ पे जो है इलेक्ट्रॉनिक्स की चीज़ें डालता हूँ तो गेमिंग डालूंगा तो उसमें जो है थोड़ी सी दिक्कत हो जाएगी। तो आपको जो है बस इतना सपोर्ट करना है कि एक हज़ार होने के बाद उस पर जो है लाइव स्ट्रीम, स्ट्रीम का जो ऑप्शन है वो ओपन हो जाएगा और सीधा आपको बस सपोर्ट वहीं रख देना है। बस आपको थोड़ा सा सपोर्ट करना है इस वीडियो में। अगर आप वाकई यार हमारे चैनल के मेंबर हो, सब्सक्राइबर हो, तो यार छोटा सा एक बस ये कदम उठा लो, बस एक बार चैनल को जाके Subscribe कर दो बस, और कोई सपोर्ट की ज़रूरत नहीं है। और जो आप वीडियो बोलोगे वो वीडियो आपको जो है चैनल पे देखने के लिए मिल जाएगी। और यहाँ पे बातों ही बातों में मैंने जो है यहाँ पे ये चीज़ कंप्लीट भी कर दी है, तो अब आपको समझ में नहीं आएगा कि आखिर क्या क्या हुआ है। चलिए मैं आपको बता भी देता हूँ मैंने क्या किया है। इसके जो प्लस वाला है, प्लस वाला पॉइंट जो है वो मैंने सारा को एक साथ कनेक्ट कर दिया है, और जो इसके माइनस वाले हैं, माइनस वाले मैंने बीच में कनेक्ट कर दी थी। तो मैंने जो है ये सारे पैरेलल में कनेक्ट किए हैं, ठीक है। आपको भी इस तरह से ही करने हैं। करने के बाद ये जो है आपकी यहाँ पे पूरी तैयार हो चुकी है। अब आपको क्या करना है, अब आपको ये जो है, ये जो ग्लू स्टिक है ये अभी हिल रही थी, तो मैंने जो है ये ग्लू गन्स की मदद से जो है इसको भी चिपका दिया है, तो अच्छे तरीके से चिपक गया है। आप भी इस तरह से ही करना, ठीक है। चलिए अब मैं क्या करता हूँ, इसको जो है बल्ब में भी एक बार कनेक्ट करके देख लेते हैं, पर उससे पहले हम जो है इस पर सोल्डरिंग भी करेंगे। तो चलो मैं दिखाता हूँ आपको सोल्डरिंग किस तरह से करनी है। देखो किस तरह से मैंने यहाँ पे बल्ब लगाए हैं, बल्ब को लगाया मतलब ग्लू स्टिक जो है वो मैंने किस तरह से यहाँ पे लगाई है। आप जो है अपने अकॉर्डिंग किस तरह से भी लगा सकते हैं, स्क्वायर बना सकते हैं, सर्कल बना सकते हैं, या फिर आप जैसा डिज़ाइन देना चाहें आप उसके अकॉर्डिंग बना सकते हैं। मैंने आपको जो है ओनली एक छोटा सा आइडिया दिया है। अगर आपको आइडिया पसंद आया तो बस लाइक करके बता दिया करो कि हाँ भाई आइडिया पसंद आया है। आगे भी हमें जो है नए नए आइडियाज़ बताते रहो। और ये अभी पूरे यूट्यूब के ऊपर कहीं पर भी नहीं मिलेगा ये चीज़ें आपको।
ठीक है। बाकी यार आप छोटा सा सपोर्ट कर दोगे अगर हमारे दूसरे चैनल को भी, तो यार आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद होगा, ठीक है। तो चलो यार यहाँ से जो है मैं इसको, चलो जल्दी से यहाँ पे इसको भी मैं सोल्डरिंग कर देता हूँ, जिससे हमारे वायर जो है यहाँ से ये ना हटे, क्योंकि अब ये जो है प्लस वाले पॉइंट है। और आपको गाइस एक बात का ध्यान रखना है, जब आप इसको कनेक्शन करें तो आपको एक बात का ये ध्यान रखना है कि ये जो है कोई सा भी वायर किसी में भी एक दूसरे के साथ कनेक्ट ना हो, मतलब प्लस माना प्लस माइनस वाले वायर जो है एक दूसरे के साथ कनेक्ट ना हो। अगर ये कनेक्ट हो जाते हैं तो बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी, फिर या तो पूरे ही बल्ब नहीं जलेंगे या फिर एक नहीं जलेगा या फिर क्या होगा ये मुझे खुद नहीं पता है, क्योंकि अभी तक हुआ नहीं है मेरे साथ। जब हो जाएगा तो मैं बता भी दूंगा आपको कि हाँ ऐसा होता है। तो यहाँ पे जो है अभी कनेक्शन हो चुके हैं। चलो अब क्या करने वाला हूँ मैं इस पर, अब इसको जो है मैं अपने एलईडी बल्ब में जो है जो है कनेक्ट करने वाला हूँ। तो यहाँ पे पहले एक बार चेक करके देख लेता हूँ कि क्या हमारे जो प्लस माइनस हैं वो सारे सेम लगे हुए हैं, सारे एलईडी जो हैं जल रही हैं या फिर नहीं जल रही हैं। तो चलिए उसको भी देख लेते हैं एक बार। तो ओ भाई साहब, तो यार यहाँ से जो है ये सारे ही कनेक्ट हैं, देखते हैं एक बार और जला के। हाँ तो गाइस यार काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहा है यार, ये तो रियल में बढ़िया लग रहा है। हाँ तो यार यहाँ से जो है हमारी सारी एलईडीज़ जो है ग्लो हैं, तो ओनली मैं टेस्टिंग के लिए आप सभी को ये चीज़ें दिखा रहा हूँ। तो नॉर्मल सी बात है यार, ये चीज़ें तो यहाँ से हो गई। अब चलिए मैं क्या करता हूँ, एक बार अपने एलईडी बल्ब में जो है ड्राइवर को भी जो है सोल्डरिंग कर लेता हूँ। ये वाला ड्राइवर है, इसको भी सोल्डरिंग कर लेता हूँ। सोल्डरिंग करने के बाद इसकी जो पीछे के वायर्स हैं इसको मैं सीधा कनेक्ट कर दूंगा इस एलईडीज़ में। चलो वो चीज़ तो यार आपको सारी चीज़ें दिख जाएंगी। तो ये रहा हमारा वो एलईडी बल्ब का कैप, और चलो इसको भी मैं एक बार सोल्डरिंग कर देता हूँ। और थोड़ा आपको एक गाइस सेट करना पड़ेगा, आप ऐसी अगर इसको रख देते हैं तो उसमें दिक्कत हो सकती है। देखो इस तरह से लगने वाला है हमारा, और जब आप इसको ग्लो कराओगे ना रात के टाइम, तो यार वाकई आपसे बंदे भी ये पूछेंगे कि भाई कहाँ से लेके आए हो या फिर किस तरह से बनाया है। चलो ये हो गया हमारा यहाँ से। चलो भाई इसको मैं जो है जल्दी से सोल्डरिंग कर देता हूँ। मैंने जो है इसके अंदर वायर जो है लगा लिए हैं, लगाने के बाद अब चलिए सोल्डरिंग भी जल्दी से इसको कर ही लेते हैं। तो यहाँ से गाइज हमने जो है ड्राइवर को भी लगा दिया है अपने इस एलईडी बल्ब के ऊपर कैप में, और बाकी ये जो है हमने वायर्स भी कनेक्ट कर दिए हैं इसके। तो मैं इसको जो है क्लिप इसकी बंद हो गई थी तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, आपको भी लगाने आते होंगे। ये जो वाइट वाले वायर हैं वो आपको जो है इसमें सीधा लगा देने हैं, और उसके बाद अब आपको ये जो रेड वाला वायर है ये आपको लगाना है प्लस वाले पॉइंट पे, और जो माइनस वाला है वो आपको बीच वाले पॉइंट पे लगा देना है। लगाने के बाद इसके बाद आप जो है इसको ग्लू गन से चिपका दें और आपका ये रेडी हो चुका है। चलिए इसको भी जल्दी से कनेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ से जो है हमने इसको एक वायर को जो है यहाँ पे कनेक्ट करने वाले हैं। चलो मैंने थोड़ा जूम इसलिए कर दिया क्योंकि आपको अच्छे तरीके से दिखाई दे। चलो मैं सबसे पहले जो है माइनस वाला वायर जो है यहाँ पे लगा लेता हूँ, क्योंकि ये जो है अच्छी तरीके से फिक्स हो रहा है इस पर। चलो ये जो है हमारा यहाँ से कनेक्ट हो गया, और चलो इसको भी लगा देते हैं एक बार जल्दी से।
थोड़े इसके वायर जो हैं वो तुम छोटे से पड़ रहे हैं तो उसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलो इसको भी लगा दिया तो हो गया यहाँ से कनेक्ट। तो गाइस यार यहाँ से जो है मैं अभी इस पे जो है थोड़ी सी ग्लूगन भी डाल देता हूँ, जिससे क्या होगा कि हमारे ये जो वायर हैं ये यहाँ से छूटेंगे नहीं, बस उस इतना होगा। और यहाँ पे जो है थोड़ी सपोर्ट भी मिल जाएगी, एक दूसरे वायर अटैच भी नहीं होगा। तो इसलिए भी मैं जो है इस पर थोड़ी ग्लूगन लगा लेता हूँ जल्दी जल्दी से। चलिए मैं ग्लूगन भी लगा लेता हूँ, टाइम वेस्ट ना हो। तो गाइस यार कैसा लग रहा है आप सभी को ये ग्लू स्टिक वाला LED Bulb? मुझे तो यार काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा। आप सभी यार कमेंट करके बताना कि आपको सही लगा, कैसा लगा, क्या खराबी थी इसमें, सारी चीज़ें मुझे आप बताएं नीचे कमेंट करके। नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे बनाऊं वो भी कमेंट जल्दी से कर देना, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो आपकी भी हो सकती है। जल्दी से कमेंट करके बताओ। और यार चैनल को यार दूसरे वाले को Subscribe नहीं किया तो भाई जल्दी से उसको भी Subscribe कर लो, और इस वाले को तो Subscribe किया हुआ है आपने, बस इस पर थोड़ा सपोर्ट दिखाते रहो, लाइक कर दो वीडियो को। आप सभी भाइयों से बस यही उम्मीद थी, और नेक्स्ट वीडियो जल्दी से ही आ जाएगी, इसलिए चैनल को भी आप Subscribe कर लो।